Hello guys, welcome to this video. तो आज के वीडियो में मैं आपसे डिस्कस करने जा रहा हूँ about AWS professional solution architect associate का प्रोफेशनल का कोर्स कंटेंट। ठीक है, तो बेसिकली मैं एक नया बैच स्टार्ट कर रहा हूँ। ये हो जाएगा ट्वेंटी दिसंबर से। ठीक है, ट्वेंटी दिसंबर से स्टार्ट हो जाएगा बैच, और इसके लिए कुछ लिमिटेड सीट्स ही अवेलेबल हैं। मतलब ये आपका one to one kind of training based है। वन टू वन से मेरा मतलब है कि स्टूडेंट में बैच में जो है सीटें बहुत लिमिटेड है और हर स्टूडेंट से बेसिकली एक प्रॉपर ध्यान दे के जो होता है उस तरीके से ट्रेनिंग है कि भाई आप अगर इंडिविजुअली अच्छे से करना चाहते हो AWS का तो आपको पता है कि सॉल्यूशन आर्किटेक्ट एसोसिएट जो है वो अवेलेबल है इजीली, है ना, वो कर सकते हो। और उसके बाद अगर आपकी नॉलेज अच्छी हो गई है और आप AWS solution architect के कंटेंट से कंफर्टेबल हो तो एडवांस लेवल पे आपको जाना पड़ता है। <coughs> अगर आप एज ए आर्किटेक्ट या कंसल्टेंट का जॉब करना चाहते हो, राइट, तो आपको कंसेप्ट मतलब अच्छे से, क्योंकि अभी क्या है कि इसमें और प्राइमरीली अगर मैं बोलता हूँ कि सॉल्यूशन आर्किटेक्ट में क्या डिफरेंस है एसोसिएट में और प्रोफेशनल में, कि जब आप मल्टीपल अकाउंट्स को मैनेज करने की बात करते हो तो कहीं ना कहीं प्रोफेशनल आपके लिए बहुत ज़्यादा रिक्वायरमेंट बन जाता है। ठीक है, तो उसी के लिए हम इसको करते हैं। ठीक, तो प्रोफेशनल का कंटेंट आपके साथ डिस्कस करना चाह रहा हूँ। ट्वेंटिएथ ऑफ दिसंबर से ये बैच स्टार्ट हो रहा है और जो लोग इसमें एनरोल करना चाहते हैं तो दे आर मोस्ट वेलकम, आप कर सकते हैं। लेकिन इसमें कुछ सीरियस स्टूडेंट्स ही चाहिए जो एक्चुअली में काफ़ी कंसर्न हो इसको करने के लिए। ठीक है, टाइम नॉर्मली टू मंथ्स का लगेगा इसमें। ठीक है, मंडे टू फ्राइडे की क्लासेस होंगी और टेन टू ट्वेल्थ का है, टेन टू ट्वेल्व पी एम का टाइमिंग है। मंडे टू फ्राइडे अराउंड मतलब फोर डेज तो कंफर्म है, है ना, और वन डे हो सकता है हो या हम प्रैक्टिस ही करें, कुछ इस तरीके से इसको निकालेंगे। ठीक है, बट फोर डेज कंफर्म है वीक में, तो अगर आपके पास दो दो घंटे आप निकाल सकते हो तो this is the best way to learn AWS। ठीक है, अब आ जाओ कोर्स कंटेंट की बात करते हैं। और अगर ये वीडियो आपको यूजफुल लगा तो आप यहाँ पे एक लाइक और मुझे कमेंट में बता सकते हो कि it is useful for you. ठीक है जी, स्टार्ट करते हैं। तो प्रोफेशनल में आपके पास कुछ तो देखो कोर सर्विसेज हैं जो आपको आनी चाहिए। ठीक है, ये एक्सपेक्टेड है, मतलब काइंड ऑफ प्री रिक्विजिट है कि आपको ये सर्विसेज आनी चाहिए। ठीक है, अगर आपको आती हैं बहुत अच्छी चीज़ें, नहीं आती हैं तो मैं कुछ रिवीजन यहाँ पे करवाता हूँ। ठीक है, तो हम टॉपिक्स को रिवाइज करते हैं यहाँ पे, but on the faster pace. ठीक है, तो ये सर्विसेज हैं जो कोर सर्विसेज है जो आपको आना चाहिए। ठीक है जी, तो एक ये है, इसके बाद जो आपका कंटेंट आता है जो है वो कुछ पार्ट्स में है, ठीक है। तो जैसे डोमेन वन हो गया डिजाइनिंग का, ठीक है। तो कई मल्टीपल जब ऑर्गेनाइजेशन होते हैं या मल्टीपल अकाउंट होते हैं तो उसको कैसे मैनेज करोगे, सबसे बड़ा पॉइंट वही होता है, ठीक है। तो उसके लिए क्या करते हैं हम, डिजाइन फॉर ऑर्गेनाइजेशन कॉम्प्लेक्सिटी, जब आपके पास नंबर ऑफ अकाउंट्स ज़्यादा है, ठीक है। Design network for complex organisation, अगर मान लो कॉम्प्लेक्स ऑर्गेनाइजेशंस हैं, ठीक है, मतलब मल्टीपल अकाउंट्स हैं, तो कॉम्प्लेक्स सिनेरियोज में कैसे आप काम करते हो, ठीक है। डिजाइन फॉर न्यू सॉल्यूशंस, ठीक है, अगर आपको एक नया रिक्वायरमेंट पड़ता है तो कैसे कवर करते हो, ठीक है। सॉल्यूशन स्ट्रेटजी क्या होती है कि आपको सॉल्यूशन निकालना है, आपको हाई अवेलेबिलिटी अचीव करनी है, आपको <clears throat> लोड बैलेंसिंग अचीव करनी है, तो किस तरीके से करोगे, ठीक है। तो solution strategy, solution to meet performance objective, right. Performance अगर आपको अचीव करनी है, ठीक है, कि आपको बेटर परफॉर्मेंस चाहिए तो कैसे करोगे, ठीक है, तो ये आपका इसमें आता है। देन माइग्रेशन कैसे प्लान करोगे, ठीक है, माइग्रेशन किस तरीके से प्लान करते हो वो, कॉस्ट कंट्रोल कैसे मैनेज करोगे, ठीक है, कंटिन्यूअस इंप्रूवमेंट कैसे करोगे जो तुम्हारे एग्जिस्टिंग सॉल्यूशन है उसके लिए। तो ये बेसिकली फाइव पार्ट के अंदर आपका डिसाइड होता है, ठीक है। तो नॉट इवन फाइव अगर आप बोलोगे तो ये कोर सर्विसेज, देन ये one two three four five six seven eight, ठीक है, एट पार्ट में टोटली आपका आता है, ठीक है। अब मैं तुम्हें बताता हूँ कोर्स कंटेंट, आपको मैं लिंक दे दूंगा आपको डिस्क्रिप्शन के अंदर, वहाँ से भी आप इसको एक्सेस कर सकते हो और आप इजीली चेक कर सकते हो, ठीक है। बाकी मैं एक बार गो थ्रू करा देता हूँ इसमें। आई एम सर्विस है, एस थ्री है, E C two E B S है, ठीक है। ऑटो स्केलिंग आपका, ऑटो स्केलिंग और ई एल बी है, ठीक है। तो मैं एक्सपेक्ट ये कर रहा हूँ कि आपको ए डब्ल्यू एस का नॉलेज है तभी ये आपके लिए फ़ायदेमंद है, अदरवाइज पहले आप ए डब्ल्यू एस एसोसिएट को अचीव करो और उसके बाद आप इस पे फोकस करो, ये मैं आपसे सिंपली बोलूँगा, ठीक है। अगर आपको ये टॉपिक्स आते हैं तभी आपको इसको करने का फ़ायदा है, और अगर आप बिल्कुल नए हो तो आप क्या कर सकते हो, ये A W S solution architect associate का कोर्स है, ये आप कर सकते हो, ठीक है। ये भी काफ़ी डिटेल में, इसका लिंक मैं आपको यहाँ पे दे दूंगा, ठीक है। ये सॉल्यूशन आर्किटेक्ट एसोसिएट का कोर्स है और ये आपको मिल जाता है मेरी वेबसाइट पे। अगर आप करना चाहो तो सेल्फ लर्निंग कोर्स आप कर सकते हो, जस्ट फिफ्टीन हंड्रेड में है फॉर फर्स्ट हंड्रेड स्टूडेंट, ठीक है। नहीं तो इसका प्राइस डबल हो जाएगा थ्री थाउजेंड, कुछ टाइम बाद लिमिटेडली अवेलेबल है। या आप मेंबरशिप के साथ भी कर सकते हो, फोर हंड्रेड पर मंथ का मेंबरशिप है, उसमें आप काफ़ी सारे क्लाउड के कोर्सेज कर सकते हो, ठीक है। तो मेरी वेबसाइट है web dot cloud learning dot co dot in, directly manage है, प्रीव्यू वीडियोज़ यहाँ पे अवेलेबल है, ठीक है। तो कोर्स कंटेंट आपको यहाँ मिल जाता है और यहाँ पे आप सैंपल वीडियोस भी देख सकते हो। ये क्लास रिकॉर्डिंग है, क्लास रिकॉर्डिंग को फॉलो करो तो बढ़िया है, मुझे लगता है कि काफ़ी हिट है, यहाँ लोगों को काफ़ी पसंद आया है ये। तो ये मैं आर्किटेक्ट एसोसिएट के लिए आपको सजेस्ट करूँगा। और अगर आप रिकॉर्डिंग क्लास नहीं देखना चाहते, डायरेक्ट कोर्स कंटेंट ही देखना चाहते हो, तो वो भी यहाँ पे अवेलेबल है। ये रहा AWS self learning Hindi course, ठीक है। ये भी काफ़ी ज़्यादा अच्छा डिमांड में रहा है और ये भी आपके पास सारा करिकुलम आपको यहाँ पे देखो मिल जाता है, पॉइंट वाइज पॉइंट वाइज एक एक चीज़ आपको यहाँ पे डिटेल में बताया हुआ है, ठीक है। तो ये हुआ आपका एसोसिएट अगर आपने नहीं किया हुआ है तो। अगर आपने किया हुआ है और आपको ऑलरेडी काम कर रहे हो और अब आपको प्रोफेशनल की नॉलेज है तो आप यहाँ पर आ जाओ, ठीक है। तो auto scaling E L B, cloud watch, V P C, R D S high availability कैसे अचीव करोगे, रीड रेप्लिका क्या होती है, डायनामो डीबी क्या है, ऑरोरा डेटाबेस कैसे यूज़ कर रहे हो, रेड शिफ्ट, ठीक है। और लैब ई एल बी के साथ में राउट 53 की कैसे आप इसको अटैच करोगे और कैसे यूज़ करोगे, ठीक है। तो ये सारा पार्ट आपका कोर सर्विसेज में आ गया। अब आ जाओ प्रोफेशनल के कंटेंट पे। तो यहाँ पे आप AWS ऑर्गेनाइजेशन के हम लोग लैब करेंगे, ठीक है। इसमें हम देखेंगे कि कैसे हम मल्टीपल AWS अकाउंट्स को मैनेज कर सकते हैं। तो मान लो आपके पास एक से ज़्यादा AWS अकाउंट है या आप ले लो, ठीक है। प्रैक्टिकली करोगे तो मतलब मज़ा ही आ जाता है, ठीक है। तो आपके पास मिनिमम दो अकाउंट होने चाहिए और आप फिर उसको एक ऑर्गेनाइजेशन का पार्ट बना सकते हो और उसके बाद आप इसको एक्सेस कर सकते हो। और उसमें भी क्या होता है कि आप स्विच अकाउंट का एक्सेस ऑप्शन, आपने देखा होगा स्विच अकाउंट का ऑप्शन होता है, स्विच अकाउंट करोगे यहाँ पे तो आपके पास आ जाएगा, तो आप दूसरे अकाउंट में स्विच कर सकते हो। तो वो कैसे सेटअप होता है वो हम यहाँ पे करेंगे, ठीक है। क्रॉस अकाउंट को एक्सेस भी करके देखेंगे और टैगिंग लगाएंगे कि कैसे टैगिंग पॉलिसीज होती हैं। ऑर्गेनाइजेशन में मल्टीपल बेसिकली टैगिंग पॉलिसी भी आप सेटअप कर सकते हो, तो ये हम सेटअप करेंगे, ठीक है। उसके बाद देखो सेकंड पार्ट में आता है कि कॉम्प्लेक्स नेटवर्क कैसे आप सेटअप करते हो, ठीक है। तो मतलब मल्टीपल ऑर्गेनाइजेशन तो भी कैसे करोगे, है ना, और किस तरीके से करोगे। तो अभी नेटवर्क जो है पहले जो थे ऑप्शंस और अभी के ऑप्शंस में काफ़ी फ़र्क है, काफ़ी एडवांस लेवल पे आ गया। वीपीसी भी अगर आप बात करोगे तो अभी ट्रांजिट गेटवे पिक्चर में आ गया है और बाकी सारी चीज़ें भी हैं, ठीक है। तो आप वीपीएन कैसे सेटअप करोगे, डायरेक्ट कनेक्ट कैसे सेटअप करोगे, ठीक है, आ, इसके बारे में हम बात करेंगे। EC2 का टेस्ट एनवायरनमेंट कैसे सेटअप करोगे, वीपीसी पियरिंग कैसे यूज़ करते हो, ठीक है, मल्टीपल वीपीसी उसको कैसे कनेक्ट करोगे, रीजनल वीपीसी को कैसे कनेक्ट करोगे, वीपीसी एंड पॉइंट कैसे यूज़ करोगे, ठीक है, ट्रांजिट गेटवे कैसे यूज़ करोगे, ठीक है, सेटअप करोगे, ये चीज़ आ गया आपका, ठीक है। नेटवर्क लोड बैलेंसर और एप्लीकेशन लोड बैलेंसर में एक्चुअली में क्या डिफरेंस आ रहा है और कितना आप उसमें काम कर रहे हो, ठीक है। प्राइवेट होस्टेड जोन को अभी तक हमने कवर नहीं किया, वो कैसे कवर करोगे, वो कैसे यूज़ करोगे, ठीक है। राउट 53 की जो पॉलिसीज हैं उसको कैसे यूज़ कर सकते हो, ठीक है। तो ये सब चीज़ें हम आपका यहाँ पे कवर होती है, जो आपका डिजाइनिंग का पार्ट है जहाँ पे आप मल्टीपल अकाउंट्स को मैनेज करना देखते हो। सैमल फेडरेशन कैसे काम करता है, क्या क्या कॉम्प्लेक्स सिनारियोज हो सकते हैं नेटवर्क के लिए, ठीक है, ये सब इसके अंदर कवर होगा। फिर डायरेक्टरी सर्विस को कैसे यूज़ करते हो, डायरेक्टरी सर्विस को यूज़ करके किसी डोमेन में सर्वर को कैसे लॉन्च करोगे। मान लो आपने एक डायरेक्टरी बना ली, अब उसमें सर्वर को लॉन्च करना है तो कैसे लॉन्च करोगे उस सर्वर को ताकि वो उससे कनेक्ट हो पाए डोमेन से, ठीक है, तो वो लैब का पार्ट होगा। कॉग्निटो सर्विस को कैसे यूज़ करते हैं, कॉग्निटो में आप पूल कैसे सेटअप करोगे, ठीक है। एक चीज़ बड़ी इंपॉर्टेंट है इसमें, आईएम कैसे सेटअप करते हो, ठीक है। आईएम में जब आपने ये अगर नहीं किया, सिंगल साइन ऑन कैसे इनेबल करोगे, ठीक है, और परमिशन सेट। आप कभी देखा होगा कि सिंगल साइन ऑन होता है कि अगर आपने एक आपको लिंक मिल गया और उसके थ्रू आप साइन ऑन करोगे और आपको एक पर्टिकुलर परमिशंस मिल जाएंगी आपके यूज़र को, ठीक है। तो ये बड़ा इंपॉर्टेंट पॉइंट है, अगर आप मल्टीपल AWS अकाउंट हैंडल करते हो तो सबके लिए एक सिंगल साइन ऑन स्विच कर सकते हो और उसके बाद सिर्फ अपने रोल को स्विच करो और आप एक्सेस ले सकते हो, ठीक है। या आपको लॉगिन कंसोल पे जैसे ही आप लॉगिन करोगे वहाँ पे आपको अपनी परमिशंस मिल जाती हैं कि मेरे पास ये यूज़र है तो मुझे ये पर्टिकुलर परमिशन मिल जाएंगी हर AWS अकाउंट पे, ठीक है। तो परमिशन सेट बना लो और उस परमिशन सेट के थ्रू आपको परमिशंस मिल जाती हैं और सिंगल साइन ऑन का लिंक मिल जाता है, तो हर अकाउंट पे अलग-अलग लॉगिन करने की जरूरत नहीं है यूज़र नेम से, एक ही यूज़र नेम होगा और उससे आप सिंपली डायरेक्ट लॉगिन कर सकते हो मल्टीपल AWS अकाउंट पे। ये बड़ा इंपॉर्टेंट हो जाता है अगर मैं कहता हूँ कि अगर आप किसी आर्किटेक्ट या कंसल्टेंट रोल पे काम कर रहे हो, क्योंकि मल्टीपल अकाउंट पे ही आपको मैनेज करना है और ये चीज़ें आपको इजीली मिलती नहीं है एक्सेसिबल, ठीक है। तो क्योंकि इससे सारी ऑर्गेनाइजेशन इम्पैक्ट होती है, तो वन टाइम एक्टिविटी होती है, तो इस पर आपको ज़्यादा काम करने को नहीं मिलता है, तो ये आपका कवर हो जाता है इसमें, ठीक है। इंक्रिप्शन क्या क्या है, सर्टिफिकेट मैनेजर को कैसे यूज़ करोगे, इंस्पेक्टर सर्विस क्या है, ये सारे सिक्योरिटी से रिलेटेड भी आपका आ जाता है, ठीक है, कि सिक्योरिटी इसमें काफ़ी कुछ कवर हो जाती है। गार्ड ड्यूटी हो गया आपका, वल्नरेबिलिटीज़ को कैसे फाइंड करोगे इंस्पेक्टर के थ्रू, शील्ड के थ्रू कैसे अपने एनवायरनमेंट को सेव कर सकते हो, ठीक है। तो आई थिंक ये ना मिस हो रहा है, मिक्स हो गया है ये, यहाँ तक आपका पार्ट सेम है। आ, कॉग्निटो तक, उसके बाद ये सारा सिक्योरिटी का पार्ट है, ठीक है। तो यहाँ पे आपके पास आ, कैसे अपने एनवायरनमेंट को सिक्योर कर सकते हो, middle man middle man sorry man in the middle attack से कैसे सेव करोगे, डीडीओएस अटैक से कैसे सेव करोगे, ठीक है। तो क्या मतलब सिक्योरिटी बेस्ट प्रैक्टिसेस हैं जो आपको अप्लाई करनी चाहिए। वैफ है यहाँ पे आपके पास, इंस्पेक्टर से वल्नरेबिलिटीज फाइंड कर सकते हो, गार्ड ड्यूटी से आप अपने रूल को सेटअप कर सकते हो और हमेशा अपने एनवायरनमेंट को अच्छे तरीके से मैनेज कर सकते हो कि ये कंप्लायंस को फॉलो कर रहे हैं, ठीक है। तो ये सब चीज़ें आप यहाँ से कर सकते हो। देन उसके बाद आता है सॉल्यूशन स्ट्रेटजी कैसे मेंटेन करोगे, तो कैसे रिलायबिलिटी मेंटेन करोगे, कैसे डीआर मेंटेन करोगे, कैसे तुम रिकवरी कर सकते हो, किसी भी अगर कोई इशू आता है तो कैसे रिकवर करोगे चीज़ों को, ठीक है। रिलायबिलिटी के लिए क्या चाहिए, वेबसाइट के हेल्थ चेक कैसे सेटअप कर सकते हो, ठीक है। AWS लैम्डा और एसक्यूएस को कैसे इंटीग्रेट कर सकते हो, ऑटो स्केलिंग के थ्रू भी आप रिलायबिलिटी को मेंटेन करते हो, ठीक है। आ, तो ये सब किस तरीके से काम करोगे यह यहाँ पे हम कवर करेंगे। क्लाउड वॉच लॉग कैसे सेटअप कर सकते हो कि आपकी क्लाउड वॉच लॉग सेटअप हो रही है और हर लैम्डा फंक्शन के लिए एक अलग लॉग ग्रुप बनता है, ठीक है। और फिर उस क्लाउड वॉच लॉग के थ्रू आप कैसे अलर्ट गेट कर सकते हो, ये आपको काफ़ी काम आता है मॉनिटरिंग में, ठीक है। तो ये सब चीज़ें आप यहाँ पे हाई अवेलेबिलिटी को अचीव करते हो एक तरह से। फिर परफॉर्मेंस को बेटर करने के लिए देखो क्लाउड फ्रंट की सर्विस है आपके पास, क्लाउड फ्रंट को यूज़ करते हैं, ठीक है। इलास्टिक कैशे को यूज़ करते हो आप परफॉर्मेंस इंप्रूव करने के लिए, ठीक है। इसकी लैब करेंगे। अमेजन एथीना को यूज़ कर सकते हो एनालिसिस के लिए कि कैसे आप एनालिसिस कर सकते हो एस थ्री बकेट पे। वर्क स्पेस यूज़ कर सकते हो आप अलग-अलग डेस्कटॉप सिस्टम को यूज़ करने के लिए, ठीक है। तो अगर आपको डेस्कटॉप चाहिए आपके, जैसे आपने सिट्रिक्स में देखा होगा उस तरीके से यहाँ पे वर्क स्पेस बनते हैं। सिट्रिक्स एक्चुअली ऐप स्ट्रीम का एग्जांपल है, ठीक है, और वर्क स्पेस आपका डेस्कटॉप का एनवायरनमेंट है, ठीक है। तो अगर आपको डेस्कटॉप रेडी करना है अपने लिए तो वो आप कर सकते हो। ऐप स्ट्रीम आपका एप्लीकेशन वर्चुअलाइजेशन है, ठीक है। किनेसिस को कैसे यूज़ कर सकते हो, आ, क्या क्या इंस्टांसेस अवेलेबल होती हैं ई सी टू में, ठीक है, और कैसे कैसे बैच परफॉर्मेंस के थ्रू आप कर सकते हो, ये सब चीज़ें आप यहाँ पे हम लोग करेंगे प्रैक्टिकली, ठीक है। देन माइग्रेशन प्लानिंग है, ठीक है। तो माइग्रेशन प्लानिंग में आप डेटा ट्रांसफ़र कैसे करोगे, ठीक है, डेटा ट्रांसफ़र के लिए क्या क्या ऑप्शन बेस्ट हैं वो सब कवर होगा। देन कॉस्ट कंट्रोल में आओगे, कॉस्ट कंट्रोल में आप देखोगे कि भाई कैसे अपने बेस्ट तरीके से आप अपने AWS एनवायरनमेंट की कॉस्टिंग को मैनेज कर सकते हो। ऑर्गेनाइजेशन भी इसमें काफ़ी कुछ हेल्प करता है, तो ऑर्गेनाइजेशन से भी हम देखेंगे कि कैसे आप इसको मैनेज कर पा रहे हो, ठीक है।
उसके बाद जो लास्ट पार्ट आता है आपका वो है आपका कि किस तरीके से आप ब्लू ग्रीन डिप्लॉयमेंट को यूज़ कर सकते हो, ठीक है। इलास्टिक बीन स्टॉक को कैसे अप्लाई कर सकते हो, ठीक है। ऑपरेशन वर्क सर्विस को कैसे यूज़ कर सकते हो, ईसीएस कैसे यूज़ करते हो, ठीक है। कंटेनर या डॉकर का कंसेप्ट आप लोगों को पता होगा, तो AWS डॉकर का कंप्लीट सॉल्यूशन प्रोवाइड करता है बाय यूजिंग ECS, और उसमें आपको सिर्फ मैनेज करना काफ़ी इजी हो जाता है। तो आप ECS को कैसे यूज़ कर सकते हो यहाँ पर, हम्म, कैसे आप हाई अवेलेबिलिटी, कैसे स्टोरेज गेटवे को यूज़ करोगे, कैसे EFS को यूज़ करोगे, ये सारी चीज़ें आपकी यहाँ पे कवर होंगी। और ज़्यादा डिटेल में आप लिंक डिस्क्रिप्शन में है, वो आप जाके देख सकते हो और इसको यूज़ कर सकते हो, ठीक है। तो कम्प्लीटली ओवरऑल मैं बोलूँगा आपसे टू मंथ्स का पूरा कोर्स है, ठीक है। और टू मंथ्स का ओवरऑल कोर्स है ये आपका। और आपके पास इसकी डिटेल अगर मैं आपको बताऊँ तो इसकी डिटेल है कोर्स ड्यूरेशन, अगर आप दो महीने अपने को दे सकते हो, ठीक है। This is for you two months, twelve to sorry ten to twelve का टाइम है, ठीक है। टेन टू ट्वेल्व पी एम का टाइम है। आ, इसके बाद टेन ए एम से twelve P M P M right. Monday to Friday होगी आपकी क्लास, ठीक है। इसमें एक डे जो होगा, वन डे आपका प्रैक्टिकल के लिए होगा, आपकी प्रैक्टिस के लिए, ठीक है। तो वन डे आप समझो कि वो अवेलेबल नहीं होगा, मतलब फोर डेज आपका होगा यहाँ पे, ठीक है। Four days assurity, right. Four days class मतलब फॉर श्योर होगी, ठीक है। बाकी वन डे जो आपका वो एक हम उसको प्रैक्टिस के लिए आपके लिए छोड़ेंगे ताकि आप कंज्यूम कर पाओ उसको। मंडे टू फ्राइडे हो गया, two months ten A M to twelve P M हो गया, ठीक है। फीस इसका रहेगा आपका थर्टी के, ठीक है। लिमिटेड सीट्स है और फीस आपका रहेगा इसमें थर्टी थाउजेंड। आपको टू मंथ्स मुझे डेडिकेटली देना होगा और आप एक अच्छी तैयारी के साथ निकल जाओगे, ठीक है। ग्लोबल सर्टिफिकेशन आप इसके साथ अचीव कर सकते हो, ठीक है। जब आप ये कोर्स कर लोगे तो आप ग्लोबल सर्टिफिकेशन के लिए जा सकते हो प्रोफेशनल के लिए, ठीक है। What as your question could be, practical knowledge होगी सारी, ठीक है। हाँ, टेलीग्राम या व्हाट्सएप ग्रुप होगा for support Q and A, ठीक है।
पर्सनल अटेंशन है, ऐसा नहीं है कि 40 बच्चों का बैच बना हुआ है और आप बैठे हुए हैं कि भाई आप पे फोकस ही नहीं हो पा रहा है ना। तो हर स्टूडेंट को इंडिविजुअली मतलब ऑनलाइन ट्रेनिंग रहेगी, ट्रेनिंग मोड ऑनलाइन है, ठीक है, लेकिन हर स्टूडेंट पे फोकस रहेगा। हाँ, आप लोग अगर प्रैक्टिस नहीं करोगे तो वो दिक्कत है, लेकिन अगर आप लोगों का फुली फोकस हो और अगर आप लोग अवेलेबल हो कि हाँ मुझे ये फुली फोकस हो, अगर आपकी हाँ मुझे सीखना है, तो डेफिनेटली ये आपके लिए काफ़ी हेल्प करेगा। तो आई होप ये आपके लिए इन्फॉर्मेशन यूज़फुल रहा होगा। और कोई भी क्वेश्चन है या कुछ क्वेरी है तो आप मुझे awslearnings@gmail.com पर राइट कर सकते हो, ठीक है। अगर कुछ क्वेरीज है, डिस्काउंट के लिए ज़्यादा उम्मीद मत करना, ये thirty five K thousand, thirty five K fees होती है नॉर्मली, क्योंकि काफ़ी डेडिकेटेड टाइम लगता है और टाइम क्लासेस में भी, इसमें भी, कोर्स में भी टाइम लगता है। तो टू टू थ्री मंथ्स का आप मान के चलना कि आपका ये एक्चुअली चला जाएगा, ठीक है। प्री रिक्विजिट क्या है, आपके पास एक AWS का अकाउंट होना चाहिए, ठीक है। AWS 2 अकाउंट्स आपके पास होने चाहिए, ठीक है। Free tier accounts you should have. एक राउट 53 का मतलब एक डोमेन हमको चाहिए होता है, ठीक है। तो गो डैडी का या किसी भी डोमेन का आप एक डोमेन अगर रख लोगे तो ये आपके लिए काफ़ी यूजफुल पड़ेगा, ठीक है। AWS charges for few services there will be, for few services there will be some charge, right? Some nominal charge you can say कि there would be, right? तो अगर आप प्रैक्टिस करोगे तो आपको चार्ज थोड़ा बहुत तो चार्ज जरूर लग जाएगा, बट वो नॉमिनल होगा, लाइक 100 200 काइंड ऑफ, और वो आप रीएम्बर्स भी करा सकते हो अगर आपने AWS सपोर्ट केस में बात करोगे और नॉमिनल चार्ज होगा तो वो कर देते हैं रीएम्बर्स, ठीक है। तो that is one thing. Best practice ये रहेगा कि आप whenever you create, whenever you done with practice, remove the resources, okay, this is something what I suggest, ठीक है। एग्जाम का duration, right, it is like $300 they charge, right? So kind of that you can find, and I'll discuss with those days again like separately, okay. So this is all about, and if you interested just let me know. Uh, you can write me or you can connect with me on this email address, or you can WhatsApp me at, uh, this number, okay.
Okay, so if you want to do it and if you are looking for training, आप अपने दो तीन महीने लगा दो एंड डेफिनेटली आप अपने करियर को काफ़ी अच्छे से बूस्ट कर सकते हो। तो यहाँ पे आप मुझे कनेक्ट कर सकते हो और ये ईमेल एड्रेस है, इन दोनों तरीके से आप कनेक्ट करके आप इसको ट्रेनिंग को अचीव कर सकते हो। अगेन ट्रेनिंग का टाइम मैंने बताया आपको ट्वेंटियथ यानी ट्यूसडे से, कमिंग ट्यूसडे से स्टार्ट हो जाएगा टेन टू ट्वेल्व मॉर्निंग का टाइम, ठीक है। ओके गाइस, चलो thank you for watching this video and wish you a very good day. Bye bye.